मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज पचास किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन। चुनाव आयोग ने रिमोट वोटिंग कराने की घोषणा की है, लेकिन कांग्रेस की ओर से रिमोट वोटिंग पर आपत्ति जताई है। कांग्रेस की ओर से रिमोट वोटिंग से BJP को फायदा होने की बातें कही जा रही है।
चुनाव आयोग ने सोमवार को आठ नेशनल और सत्तावन रीजनल पार्टियों के सामने आर वी एम यानी कि रिमोट वोटिंग मशीन का डेमो दिखाया। आर वी एम के जरिए दूर दराज रहने वाले वोटर्स भी वोट दे पाएंगे। हालांकि कांग्रेस समेत सोलह पार्टियों ने इसका विरोध किया है। उनका कहना है कि इसमें भारी राजनीतिक समस्याएं हैं। कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने कहा कि आर वी एम सिस्टम अभी बहुत अधूरा है, इसमें भारी राजनीतिक समस्याएं हैं, प्रवासी श्रमिकों की परिभाषा और संख्या भी साफ नहीं है। ऐसे में हम आर वी एम का समर्थन नहीं करते हैं। फिलहाल रिमोट वोटिंग सिस्टम को लेकर तीन बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। पहला सवाल ये कि घरेलू प्रवासी की परिभाषा क्या होगी, क्या सभी घरेलू प्रवासी मतदान कर सकेंगे? दूसरा सवाल ये कि जब टेक्नोलॉजी बेस्ड वोटिंग पर सवाल उठ रहे हैं तो आर वी एम लाना कितना सही होगा? तीसरा सवाल ये कि रिमोट वोटिंग लोकेशन पर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यानी कि चुनावी आचार संहिता कैसे लागू होगी? सवाल ये भी कि देश में रिमोट वोटिंग सिस्टम की जरूरत क्यों है। दरअसल दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव के दौरान देश में कुल इक्यानवे करोड़ मतदाता थे, जिसमें से तीस करोड़ से ज्यादा लोगों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल ही नहीं किया। चुनाव आयोग का कहना है कि इनमें वे लोग शामिल हैं जो दूसरे राज्यों में नौकरी कर रहे हैं या प्रवासी मजदूर हैं। वहीं दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के मुताबिक देश में लगभग पैंतालीस करोड़ छत्तीस लाख लोग अपना घर और शहर छोड़कर दूसरे राज्यों में रह रहे हैं, यानी कि वो प्रवासी हैं। ये देश की आबादी का सैंतीस फीसदी हिस्सा है। ये संख्या वक्त के साथ बढ़ी है। इसी को ध्यान में रखकर चुनाव आयोग रिमोट वोटिंग सिस्टम लेकर आया है। प्रवासियों की वोटिंग समस्या को समझने के लिए चुनाव आयोग ने दो हज़ार सोलह में committee of officers on domestic migration बनाई थी। कमेटी ने दो हज़ार सोलह के आखिर में प्रवासियों के लिए internet voting, proxy voting, early voting और पोस्टल बैलेट से वोटिंग का सुझाव दिया था। हालांकि इन सभी आइडियाज में वोट की गोपनीयता की कमी थी, साथ ही ये कम पढ़े लिखे लोगों के लिए फायदेमंद भी नहीं था। ऐसे में चुनाव आयोग ने सभी आइडियाज को खारिज कर दिया। इसके बाद चुनाव आयोग ने इसका टेक्निकल सॉल्यूशन आर वी एम के जरिए निकाला। इस सिस्टम की मदद से घर से दूर यानी कि दूसरे राज्य या शहर में रहने वाले वोटर्स भी मतदान कर सकेंगे। इसके लिए उन्हें अपने शहर या गांव जाने की जरूरत भी नहीं है। वोटर जिस शहर में रह रहा है उसे सिर्फ वहीं बनाए गए रिमोट वोटिंग स्पॉट तक पहुंचना है।
दूसरी तरफ इस सिस्टम को लेकर जो सियासी हंगामा हो रहा है उसकी वजह भी समझ लीजिए। दरअसल दो हज़ार नौ लोकसभा चुनाव में हुई वोटिंग की तुलना में दो हज़ार चौदह के मतदान में आठ फीसदी ज्यादा लोगों ने वोट दिया था। एक एनालिसिस में पता चला कि मतदान बढ़ने से एन डी ए की सीट जीतने की दर भी बढ़ गई। दूसरे शब्दों में कहें तो BJP और उसके सहयोगियों की उस सीट पर जीत की संभावना ज्यादा बन गई जहां पर वोटिंग ज्यादा हुई। कहा यह जा रहा है कि रिमोट वोटिंग सिस्टम के लागू होने से वोटिंग परसेंटेज भी बढ़ेगा। हालांकि इसका फायदा किसे होगा ये कहना फिलहाल मुश्किल है। एक और तथ्य यह है कि तीस करोड़ रिमोट वोटर जुड़ने से चुनावी मुद्दे भी उसके इर्द गिर्द होंगे। ऐसे में बड़ी पार्टियां और अमीर कैंडिडेट्स चुनावी क्षेत्र और उसके बाहर भी जमकर प्रचार कर सकेंगे, जिसका फायदा उन्हें मिलेगा। मौजूदा वक्त में रिसोर्सेज के मामले में BJP ही सबसे आगे है। कहा यह भी जा रहा है कि जिस राजनीतिक दल के सत्ता में रहते हुए रिमोट वोटिंग सिस्टम लागू होगा उसे इसका फायदा जरूर मिलेगा। इसके पीछे वजह यह है कि सूरत, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई जैसे बड़े शहरों में रहने वाले प्रवासी मजदूरों को लगेगा कि सरकार ने ही उन्हें ये अधिकार दिया है।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।